नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे CDSL शेयर के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में जो आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिलेंगे, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बनेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस, और क्यों हम इस शेयर पर इतना ज़्यादा बुलिश है और क्यों आपको कह रहे हैं कि आप इस शेयर में जो है बाय कॉल लेके चलिए, सारा हम आपको जो है गाइस क्लियर करके देंगे। तो गाइज़, अगर आप इस शेयर में निवेशक है, निवेश करने की सोच रहे हैं तो वीडियो जो है एंड तक ज़रूर देखेगा। तो चलेगा स्टॉक का जो है टेक्निकल और जो है फंडामेंटल एनालिसिस शुरू करते हैं गाइज। गाइज यहाँ पे हम जो है CDSL शेयर के फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे। तो चलिए स्टॉक का फंडामेंटल डिस्कशन शुरू करते हैं। तो गाइज सबसे पहले ओनरशिप के बारे में बात करें तो फ्री फ्लोट में 77% और क्लोजली हेल्ड 22% है। तो जो ओनरशिप डिस्ट्रीब्यूशन है वहाँ पे आप देखते हैं काफ़ी ज़्यादा इनका जो माल है वो ओपन मार्केट में अवेलेबल है। तो प्रमोटर्स और इंस्टीट्यूट ने अपना माल कहीं ना कहीं ओपन मार्केट में बेचा है, जिसकी वजह से आपको जो है ओनरशिप में इतना ज़्यादा माल जो इसका देखने को मिल रहा है। तो ये एक नेगेटिव बात है गाइज और एक रेड फ्लैग है। और बात की जाए वैल्यूएशन रेशियो की, तो कंपनी की जो वैल्यूएशन वो अभी उतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, पीई रेशियो भी ठीक है गाइज। थोड़ा हमें स्टॉक में करेक्शन देखने को मिले, जिसकी वजह से इसकी वैल्यूएशन और पी में हमें एक जो है अच्छा करेक्शन देखने को मिला और इसकी वैल्यूएशन और पी अभी उतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है और आपको एक अच्छे प्राइस पे इसकी वैल्यूएशन और पी जो है मिल रही है। ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें, कंपनी का जो रेवेन्यू है वो हर क्वार्टर में बढ़ा है, नेट इनकम जो है वो बढ़ी है और प्रॉफिट मार्जिन जो है गाइज वो बढ़े, लेकिन थोड़ा हमें गिरावट जो है इसके प्रॉफिट मार्जिन में देखने को मिला, क्योंकि जो है डीमैट अकाउंट ओपनिंग में थोड़ा स्लो डाउन आया था, जिसकी वजह से कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन में हमें थोड़ी गिरावट देखने को मिली और नेट इनकम में जो है थोड़ी हमें हल्की फुल्की करेक्शन देखने को मिली। बाकी ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी की काफ़ी बढ़िया है। रेवेन्यू टू प्रॉफिट कन्वर्जन के बारे में बात करें, gross profit EBITDA net income जो है कंपनी की काफ़ी शानदार तरीके से ग्रो हो रही है। आप देख सकते हैं कंपनी कितने शानदार तरीके से ग्रो हो रही है और कंपनी एक मोनोपोली बिजनेस में है, तो इससे कंपनी की जो आने वाली ग्रोथ आउटलुक है वो भी काफ़ी पॉजिटिव है गाइज। और बात की जाए कंपनी के डिविडेंड हिस्ट्री की, तो कंपनी आपको टाइम टू टाइम बेसिस पे डिविडेंड देती है। फाइनेंशियल हेल्थ के बारे में बात करें, डेप्ट कंपनी में बहुत ज़्यादा कम है, फ्री कैश फ्लो कंपनी का जो है थोड़ा गिरा है, कैश एंड इक्विवेलेंट्स भी गिरे क्योंकि डीमेट अकाउंट ओपनिंग में जो स्लो डाउन आया था उसकी वजह से जो है हमें थोड़ा जैसे इसके जो है ग्रोथ में एक नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिला था। लेकिन अब जो है फिर से डीमेट अकाउंट ओपनिंग में हमें तेज़ी देखने को मिली, जिससे CDSL जैसे शेयरों को काफ़ी फ़ायदा होगा। और आपको पता है मैं आपको पहले से ही शेयर में बाय कॉल दे रहा हूँ, क्योंकि ये जो बिजनेस स्पेस में गाइस उसमें ये मोनोपोली रखता है। जो भी आपकी ट्रांजैक्शन होती है स्टॉक मार्केट में थ्रू CDSL ही होते हैं। तो गाइस आप खुद सोच सकते हैं कि इनका आने वाला टाइम कितना ब्राइट है और कितना ज़्यादा इनका बिजनेस जो है बढ़ेगा। तो मैं आपको यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी कि आप जो है CDSL में बेफिक्र होकर पोजीशंस बनाइए, ये शेयर आपको जो है डिसअपॉइंट नहीं करेगा। तो चलिए अब इसका चार्ट सेटअप आपको एक्सप्लेन करके देते हैं।
तो गाइज़ अब यहाँ पे आपको CDSL का जो है चार्ट सेटअप एक्सप्लेन करके देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं शेयर में हमें एक गिरावट देखने को मिली और एक काफ़ी लंबे कंसोलिडेशन फेज में जो था स्टॉक चले गया था। तो अभी जो है गाइज़ ये शेयर आपको ऐसे ही कंसोलिडेशन फेज में जाता हुआ दिखेगा। यहाँ पे आप जो है तकरीबन हज़ार रुपये का स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं और स्टॉक में अभी जो है आपको यहाँ पे 1200 के लेवल से टच होते हुए दिख रहे हैं। आने वाले टाइम में शेयर यहाँ से दुगनी होने की क्षमता रखता है क्योंकि इनका जो ग्रोथ आउटलुक है गाइज वो काफ़ी पॉजिटिव है, चार्ट पे भी काफ़ी पॉजिटिव ट्रेंड बन रहा है। तो आप जो है बेफिक्र होकर CDSL शेयर में पोजीशन बनाइए, ये शेयर आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा और आपको शेयर में जो है आने वाले टाइम में एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिलेगी और शेयर जो है आपको काफ़ी अच्छा जो है पैसा बना के देगा। तो गाइज़ ऐसे काफ़ी कम स्टॉक होते हैं जिनकी मोनोपोली होती है, तो आप जो है इस शेयर पे बेट कीजिए। मोनोपोली बिजनेस है, अच्छा बिजनेस है, फंडामेंटल्स भी काफ़ी अच्छे हैं, ग्रोथ आउटलुक भी काफ़ी पॉजिटिव है फ्यूचर का, तो इसमें as a long term investor बैठे ये शेयर आपको डिसअपॉइंट नहीं करे। तो गाइज ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।